अयोदो जनपत के मिलकीपूर तहसील के गद दोर पूर ग्राम पंचायत में स्थित गाव पूरे बोध तिवारी के लोगों ने विधान निर्वाचन में एक बार फिर मतदान नहीं किया एक और जहां पूरे उत्तर प्रदेश में लोग तंत्र का पर्व जोर शोर से मनाया जा रहा है और लोग अपने मतों का प्रयोग करके सरकार बना रहे हैं सरकारे चुन रहे हैं वहीं पूरे बोट तिवारी के निवासी अब तक मद्दान केंद्रों तक नहीं पहुँच सके हैं क्या है ये पूरा मामला आईए आपको दिखाते हैं हमारे समवाद दातावी के यादव की ये खास रिपोर्ट विडंबना यह है कि बार बार शिकायत करने के बावजूद भी प्रशासनिक लापरवाही के कारण इन मतदाताओं को मतदान करने का मौका नहीं मिल सका है यहां के निवासियों के पुरवज जो बिना मतदान किये ही दुनिया छोड़ गए और मतदान का मताधिकार का प्रयोग नहीं कर सके जबके निर्वाचन विभाग द्वारा मतदान अधिख सधिक करानी के लिए तमाम प्रकार के अभियान भी चलाये जाते हैं मीडिया ने इस मामले में जब ग्रामीनों से संपर्क किया और मदान ना करने का कारण पूछा तो ग्रामीनों ने बताया कि आजाधी के पहले उनके पुरवजों की सेकड़ों बीगा जमीन गदोपुर के जमीनदारों ने कबजा कर ली थी जिसके चलते उनके पुरवज बारा दिन उपवास करने के बाद अपने प्राण त्याग चुके थे जिससे गाव के लोग गदोपूर में बनाई गई पोलिंग बूत पर मतदान करने अब नहीं जाते इस समद में गाव के राम पुझवारी ने जुलाधिकारी से लिखिट शिकायत दर्जु कराई और अपना मतदान केंडर बदलवाने की मांग भी की है बावजूद इसके अब तक मामले में कोई कारिवाही नहीं की गई 27 परवरी को पूरे जिले में लोगों ने अपने मतदिकार का प्रयोग किया वहीं अब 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 तिवारी के लगबग 300 मतदाताओं ने मतदान में हिस्सा लिया ही नहीं इस संबन में जब मिल्किपूर के उप निर्वाचन अधिकारी उप जुलादिकारी दिगुजवे प्रताप सिंग से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि इस मामले की जानकारी उनको अब मिली है आने वाले चनाव में अलग से मतदान केंद्र की विवस्था कराई जाएगी यहां के मतदाताओं को मतदान कराने की सुविधा भी जरूर दी जाएगी आप जो बना है वहां नहीं जाते तो आप ने भी जो है विधान सब्स्वा चुनाव में देश के आजादी से ले करके अब तक मदान नहीं किया है कि अभी tep अभी में परान का वड़ा था उसमें वहां डाला गया है और शंजय समारक के इसबूल में डाला गया था अब देखना ये होगा कि क्या आने वाले वक्त में इन ग्रामिनों को अपना हक मिल पाता है या यह यूं ही मताधिकार से हमेशा दूर रहेंगे